Good morning friends, I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future-Sshekhawat bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूं आपके लिए एक important current affair सेशन। अगर आपको ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगे then please keep supporting, do subscribe my channel. हमारा आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से राज्य ने सौर ऊर्जा नीति 2021 का अनावरण किया है? इसके ऑप्शन हैं गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है गुजरात। गुजरात राज्य में गुजरात सौर ऊर्जा नीति 2021 का अनावरण सीएम विजय रूपाणी ने किया है। गुजरात के सीएम विजय रूपाणी ने गुजरात सौर ऊर्जा नीति 2021 का अनावरण किया, जो 2021 से लेकर 2025 तक प्रभावी रहेगी। सौर ऊर्जा नीति 2021 के मुख्य लक्ष्य है, कोई भी व्यक्ति या उद्योग आवश्यकताओं के अनुसार अपने परिसर में सौर ऊर्जा का उत्पादन कर सकता है। इसके अलावा कोई भी व्यक्ति 4 मेगावाट तक की सौर परियोजना स्थापित कर सकता है और वितरण कंपनियों को बिजली की आपूर्ति कर सकता है। इस नीति का उद्देश्य है वैश्विक बाजार में प्रतिस्पर्धा में मदद के लिए उद्योगों को बिजली की लागत को 50% तक कम करना। मीन्स उद्योगों में जो बिजली की लागत आती है उसको 50% तक कम करना। गुजरात, गुजरात, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, सीएम है विजय रूपाणी, राज्यपाल है आचार्य देवव्रत और जिले हैं 33। लोकसभा की 26 सीटें और राज्यसभा की 11 सीटें हैं। गुजरात में जो रामसर स्थल, जो रामसर स्थल है वो है नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य। इसके अलावा इम्पोर्टेंट झीलें हमीरसर झील, कांकरिया झील, लखोटू झील। इसके अलावा दुनिया के सबसे बड़े रिन्यूएबल एनर्जी पार्क का शिलान्यास प्राइम मिनिस्टर ने मोदी ने गुजरात में ही किया है। इसके अलावा गुजरात पहला राज्य बना फायर सेफ्टी सर्टिफिकेट का डिजिटलाइजेशन करने वाला। इसके अलावा भारत की पहली रिफाइनरी, लिथियम रिफाइनरी गुजरात में स्थापित की गई। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, सीएसई ने ग्रामीण उद्यमों के लिए डिजाइन और इनोवेशन लैब स्थापित करने के लिए कौन से संस्थान के साथ भागीदारी की है? इसके ऑप्शंस हैं आईआईटी कोलकाता, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी हैदराबाद, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है आईआईटी दिल्ली। सीएसई ने इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत आईआईटी दिल्ली के साथ मिलकर डिजाइन और innovation Wales indigenous network ecosystem lab स्थापित की है। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इसके केंद्रीय मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद और राज्य मंत्री हैं Sanjay Dhotre. C S E e governance services India limited, इसके सीईओ हैं दिनेश त्यागी, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में निखिल नंदी का निधन हो गया, यह कौन से खेल से संबंधित थे? इसके ऑप्शंस हैं हॉकी, तैराकी, फुटबॉल, क्रिकेट। इसका राइट आंसर है फुटबॉल। निखिल नंदी का निधन हो गया, ये फुटबॉल से संबंधित है। ये भारतीय फुटबॉल बॉलर और ओलंपियन थे, मीन्स ओलंपिक विजेता। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में आईओसीएल ने गैस टरबाइनों के लिए भारत का पहला रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम कहाँ लॉन्च किया है? इसके ऑप्शंस हैं पुणे महाराष्ट्र, हैदराबाद तेलंगाना, पिथौरागढ़ उत्तराखंड, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है हैदराबाद तेलंगाना। ओ आईओसीएल ने गैस टरबाइनों के लिए भारत का पहला remote monitoring system Hyderabad Telangana में लॉन्च किया है। IOCL Indian Oil Corporation Limited. और इन्होंने सभी रिफाइनरियों में रिफाइनरी गैस टरबाइन की ट्रैकिंग के लिए यह रिमोट मॉनिटरिंग और ऑपरेशनल सिस्टम शुरू किया है। इसका उद्घाटन केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किया है। आईओसीएल के अध्यक्ष हैं श्रीकांत माधव वैद्य और हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसने quantum random number generator Q R N G को सफलतापूर्वक विकसित किया है? इसके ऑप्शंस हैं इसरो, डीआरडीओ, इनकोइस, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है DRDO. DRDO young scientist laboratory for quantum technology ने क्वांटम रैंडम नंबर जनरेट किया है या विकसित किया है। DRDO defence research and development organisation, इसके चीफ है जी सतीश रेड्डी। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, महासागर डाटा प्रबंधन के लिए अपने तरह के डिजिटल प्लेटफॉर्म, सॉरी ये डिजिटल है, डिजिटल प्लेटफॉर्म वन का डिजिटल ओशन किसने लॉन्च किया है? इसके ऑप्शंस हैं रविशंकर प्रसाद, नरेंद्र मोदी, डॉक्टर हर्षवर्धन, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन ने अपनी तरह का पहला प्लेटफॉर्म वन का डिजिटल ओशियन लॉन्च किया है। I N C O I C INCOIS Indian National Centre for Ocean Information Services द्वारा यह विकसित किया गया है। यह डिजिटल प्लेटफॉर्म अब तक महासागरों में कौन से, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में कई प्लेटफॉर्म होते थे डाटा स्टोरिंग के लिए, लेकिन डिजिटल ओशियन इन सभी प्लेटफॉर्म्स की जगह सिंगल प्लेटफॉर्म की तरह काम लेगा। मीन्स ऑल डाटा एक ही जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसमें स्टोर होंगे। डॉक्टर हर्षवर्धन ये हमारे केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है चांदनी चौक, न्यू दिल्ली। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने किस संस्थान के साथ भारत के पहले सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड बनाने के लिए एमओयू साइन किया है? इसके ऑप्शन हैं UNGA, UNEP India, UNSC, UNDP। इसका राइट आंसर है यूएनडीपी इंडिया। पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने यूएनडीपी इंडिया के साथ भारत के पहले सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड को क्रिएट करने के लिए एक एमओयू साइन किया है। UNDP Bharat, United Nation Development Programme Bharat, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई, मीन्स यूएनडीपी इंडिया की। और जो रेजिडेंस रिप्रेजेंटेटिव है वो है शोको नोडा, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और ये जो पीसीएमसी पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम, इसका हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र और आयुक्त है श्री श्रवण होर्डिकर। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, विजय की द्वारा जारी बीएफएसआई मूवर्स एंड शेकर 2020 रिपोर्ट के अनुसार भारत में कौन सा बैंक शीर्ष पर है? इसके ऑप्शंस हैं एचडीएफसी, आईसीआईसीआई, एसबीआई, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है एचडीएफसी। विजय की द्वारा जारी बीएफएसआई मूवर्स एंड शेकर 2020 रिपोर्ट के अनुसार एचडीएफसी बैंक भारत का शीर्ष पर सबसे टॉप में है और शीर्ष वाला बैंक है। सेकंड नंबर पर है आईसीआईसीआई और थर्ड नंबर पर है एसबीआई।
HDFC की full form housing development finance corporation limited. और जो विजय की है, इसके सीईओ है अंशुल सुशील और हेडक्वार्टर है गुरुग्राम, हरियाणा। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन ने भारत के सबसे ऊंचे मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया है। इसके ऑप्शंस हैं, कहाँ किया है? इसके ऑप्शंस हैं गंगटोक सिक्किम, लेह लद्दाख, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है लेह लद्दाख। डॉक्टर हर्षवर्धन ने भारत के सबसे ऊंचे मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन लेह लद्दाख में किया है और यह समुद्र तल से 3500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और जो गेस्ट ऑफ ऑनर थे वो थे राधा कृष्णन माथुर, लद्दाख के लेफ्टिनेंट और जमये तसेरिंग नामग्याल। इसके अलावा यह इसकी इम्पोर्टेंट बात यह है कि यह जो मौसम विज्ञान केंद्र है यह भारत का सबसे ऊंचा विज्ञान केंद्र है, लेकिन दूसरे नंबर का। इससे पहले भारत का जो पहला जो सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र है वह है ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में। और जो बादल फटने से फ्लैश फ्लड्स, हिमस्खलन और हिमनद झीलों का प्रकोप जैसी मौसम की घटनाओं से होने वाले नुकसान को रोकने के लिए मौसम विज्ञान केंद्र की स्थापना की गई है। लद्दाख में अर्ली वार्निंग सिस्टम को मजबूत करने के लिए यह सेंटर स्थापित किया है। लद्दाख यह केंद्र शासित प्रदेश है और लेफ्टिनेंट गवर्नर है राधा कृष्णन माथुर और राजधानी है लेह कारगिल। आईएमडी मीन्स भारतीय मौसम विज्ञान विभाग और यह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन आता है और इसके महानिदेशक हैं मृत्युंजय महापात्र। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, भारत का पहला पोलिनेटर पार्क का उद्घाटन कौन से राज्य में हुआ? इसके ऑप्शंस हैं मंडी हिमाचल प्रदेश, पिथौरागढ़ उत्तराखंड, हल्द्वानी उत्तराखंड, भोपाल मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर है हल्द्वानी उत्तराखंड। भारत का पहला पोलिनेटर पार्क का उद्घाटन हल्द्वानी उत्तराखंड में हुआ है। यह पीटर सेमटेक जो कि तितली एक्सपर्ट हैं, इन्होंने विकसित किया है। उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। राज्यसभा की तीन सीटें और लोकसभा की पांच सीटें हैं। इसमें तेरह जिले हैं और इम्पोर्टेंट जो झीलें हैं जैसे कंकाल झील, रूपकुंड झील, भीमताल झील, डोडीताल झील, सतताल झील। इसके अलावा नदियां यमुना नदी, सरयू नदी, भागीरथी नदी, धौलीगंगा नदी और गोला नदी, काली नदी। इसके अलावा उत्तराखंड में। सरकारी संस्थानों और विश्वविद्यालयों को मुफ्त वाईफाई प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगे then please keep supporting, do subscribe my channel, like share comments करें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.